Guys type welcome Varun sir welcome Varun sir. बहुत सारे लोगों का ना ड्रीम होता है कि वो एवरी मंथ एक लाख रुपए की अर्निंग अचीव करें। तो वरुण सर ने वो चीजें अचीव करी हैं और आज हमें बताने वाले कि उन्होंने कैसे कैसे क्या क्या उनके पास चैलेंजेस आए और क्या क्या उन्होंने चीजें ने चीजें फेस करी हैं। ठीक है, सो वरुण सर आप रेडी हो?
जी बिल्कुल बिल्कुल Tushar sir, I am ready for the session and thank you so much. सबसे पहले तो आपको बोलना चाहूँगा कि आपने इस सिस्टम में मुझे एनरोल करवाया, ठीक है। सो गाइस, आप में से कौन कौन मुझे नहीं जानता है, एक बार टाइप नो करिए चैट बॉक्स में, मैं भी देखूं कि कौन कौन आज फर्स्ट टाइम आया हमारे सेशन में, कौन कौन फर्स्ट टाइम आया सेशन में, जल्दी से चैट में लिख दीजिए जो फर्स्ट टाइम आए हैं। ओके, होस्ट पे कर दिया मैंने, आप टाइप कर सकते हो मेरे को, सॉरी एवरीवन पे कर दिया मैंने चैट को। कौन कौन फर्स्ट टाइम आया है गाइस? ओके, एक सेकेंड, मेरा आवाज आ रहा है सबको? ऑडिबल हूं मैं? ओके ओके। सो गाइस, जो लोग मुझे नहीं जानते, मैं अपने बारे में थोड़ा बता देता हूँ कि मेरा नाम वरुण वर्मा है। ओके, एंड मैं पंजाब लुधियाना से बिलोंग करता हूँ। Okay, great great. I hope कि आप सब लोग अपना टाइम निकाल के आए हो, तो आज आपको काफी चीजें जानने का के बारे में मौका मिलेगा, है ना, कि कैसे कैसे क्या क्या चीजें हैं। सो बेसिकली मैं ग्रेजुएट, ग्रेजुएट हूँ बीसीए में। ओके, एंड उसके बाद मैंने अपना जर्नी जो है स्टार्ट करा बिजनेस में, क्योंकि मुझे जॉब करना नहीं था, बट बिजनेस करा, दो तीन साल करा, बहुत बढ़िया तरीके से वो चला भी। बट जब ऑफलाइन बिजनेस हम करते हैं ना, तो क्या होता है कि जब लॉकडाउन आया, ठीक है, तो लॉकडाउन आने के बाद चीज़ें इतनी ज़्यादा बुरी हो गई लाइफ में, और इतना ज़्यादा मैं डिमोटिवेट हो गया और इतना ज़्यादा कर्जे में हो गया था कि मैं कुछ कर ही नहीं पा रहा था लाइफ में। तो मैंने फिर जॉब स्टार्ट किया, ठीक है, एकदम से ही एक लाख रुपए दो लाख रुपए की इनकम से सीधा मैं बीस हजार की इनकम पे आ गया। और तब शायद बहुत से लोग ऐसे भी थे जो मेरी लाइफ में बहुत क्लोज थे, उन लोगों ने भी मेरा साथ छोड़ दिया, ठीक है। तब मैं ऑनलाइन दुनिया में आया, अपना जर्नी स्टार्ट करा। और अगर मैं सही बताऊं तो I think ऐसी एज में आके जहाँ पे आप अपना प्रोफेशन शिफ्ट नहीं कर सकते, क्योंकि मेरा कोई ब्रदर वगैरह भी नहीं है, मैं अकेला ही हूँ, है ना। तो उसमें क्या होता है कि आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत होती है कि अगर आप कुछ चेंज कर रहे हो अपना प्रोफेशन तो बहुत ज़्यादा रिस्क होता है कि इन केस you fail तो फिर दिक्कत आ जाती है। लेकिन फिर भी मैंने कहीं ना कहीं डिसीजन लिया कि नहीं, मुझे इस तरीके से लाइफ तो नहीं गुजारनी है, और ऑफलाइन बिजनेस के लिए मेरे पास पैसे थे भी नहीं, ठीक है। तो मतलब कि वो तो हंड्रेड परसेंट था कि अब दोबारा से ऑफलाइन बिजनेस नहीं कर पाऊंगा, चाहे वो छोटे से छोटा बिजनेस क्यों ना हो, क्योंकि उसमें आपको भी पता है कि ऑफलाइन बिजनेस में कितना इन्वेस्टमेंट होता है, है ना।
तो ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट करा, धीरे धीरे चीजें सीखी, समझी, और आज जब मुझे एक प्लेटफॉर्म मिला earnerscommunity, ठीक है, इसके अलावा भी मैंने करे हैं प्लेटफॉर्म, लेकिन उसमें उस तरीके से चीजें नहीं हो पाई जिस तरीके से मैं सोच रहा था। बट फाइनली अभी EARNERCOMMUNITY का पार्ट बना हूँ और इसमें बहुत अच्छे से सारी चीजें कर पा रहा हूँ, और एजुकेशन सिस्टम और सपोर्ट सिस्टम इसका काफी अच्छा मेरे को लगा, और जिसके कारण ये सब चीजें हो पाई, ठीक है। तो गाइस यही कहूंगा कि अभी तक सो फार की जर्नी में ज्यादा नहीं कमाया है, सिर्फ दो लाख ही हुआ है, ठीक है, लेकिन अभी आने वाले टाइम का टारगेट बहुत ज्यादा है, ओके। एंड इसके अलावा बाकी गाइस आप बताइए मेरे को कि आप एवरीवन पे चैट है, आप बता सकते हो मेरे को कि आप में से कौन कौन स्टार्ट कर चुका है EARNERCOMMUNITY, कौन कौन स्टार्ट कर चुका है, एक बार टाइप यस करो जो जो स्टार्ट कर चुके हैं। Okay, great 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 great. So far कैसी चल रही है जर्नी अभी तक, सो फार क्या क्या सपोर्ट कैसा चल रहा है? आप अभी अर्निंग की नहीं लर्निंग की बात करते हैं कि आपको क्या क्या सीखने को मिल रहा है यहाँ से, क्या क्या चीजें समझ पा रहे हो, उसके बारे में थोड़ा सा बताइए। ओके, सपोर्ट सिस्टम मिल पा रहा है? कोई ऐसा तो नहीं है जिसको सपोर्ट की कमी हो रही है? जिसको सपोर्ट की कमी हो रही है वो नो लिखो चैट सेक्शन में। सपोर्ट की कमी एजुकेशन सिस्टम में या आपके मेंटोर की तरफ से कोई सपोर्ट की कमी हो रही है कि आपको कोई दिक्कत आ रही है? Okay, great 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 great. Okay, तो बहुत बढ़िया, यही चीज की मैं बात कर रहा हूँ।
तो हेलो वरुण सर,
हाँ जी, हाँ जी,
कैसे हो आप?
बढ़िया हूँ, बढ़िया हूँ। आप गायब हो जाते हो सर। सत्यानाश कर देता भाई, पूछता ही नहीं है।
तो गाइस, वरुण सर ने अभी अपने बारे में बताया कि कैसे क्या उन्होंने चीजें करी है, ठीक है। सो, uh, ये कुछ टाइम पहले मुझसे मिले और इन्होंने फिर यहाँ पर जर्नी स्टार्ट करी। जर्नी स्टार्ट करने के बाद आज इन्होंने ये माइलस्टोन अचीव करा और इन्होंने अपने बारे में बताया कि क्या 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 ये चीजें कर रहे थे, ठीक है। जॉब करी, जॉब करने के बाद इनको ऑनलाइन के बारे में पता चला, ऑनलाइन के बारे में पता चलने के बाद इन्होंने चीजें ट्राई करी, ट्राई करने के बाद आज ये एक अच्छी खासी इनकम, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का ना ड्रीम होता है और Uh, कोई भी बंदा जॉब में जाने के बाद बहुत सारे बंदे ना जॉब से निकल भी नहीं पाते हैं, है ना। बहुत सारे यहाँ पर अभी ऐसे स्टूडेंट होंगे जो स्टडी कंप्लीट करने के बाद जॉब कर रहे होंगे, है ना। जॉब के साथ साथ इन्होंने चीजें स्टार्ट करी और स्टार्ट करने के बाद आज ये चीजें अचीव कर रहे हैं, ठीक है। इन्होंने अपने पास्ट के बारे में बताया कि मैंने यही सब चीजें अप्लाई करा।
तो वरुण सर, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि बहुत सारे जो मतलब जो लोग स्टूडेंट्स होते हैं उसके बाद वो जॉब की तरफ जाते हैं, ठीक है, तो आपका कैसे क्या डिसीजन बना कि मेरे को जॉब के साथ साथ मेरे को अर्नर कम्युनिटी स्टार्ट करना चाहिए?
देखो बेसिकली क्या होता है कि जब हम कोई जर्नी स्टार्ट करते हैं ना तो हमें पता नहीं होता कि कैसे करना है और क्या करना है। तो मैंने सिंपली डिसाइड किया कि मैं हर रोज का दो से तीन घंटा तो दूँगा ही दूँगा लर्निंग में, और जब मैं अपनी सैलरी से at least fifty percent income generate कर लूँगा उसके बाद मैंने डिसाइड करा कि मैं इसे फुल टाइम करूँगा। तो उसी तरीके से चीजें करी हैं और जब मैंने स्टार्ट करा तो सिंपली जब जॉब के साथ साथ मैं टाइम दे पा रहा था चीजों को और चीजें सीख रहा था, जब मैंने अपनी जॉब से फिफ्टी परसेंट इनकम जनरेट किया, और ऑनलाइन बिजनेस में बहुत ईजी होता है ये सब चीजें करना, तो जब फिफ्टी परसेंट मैंने इनकम जनरेट किया, मेरा फर्स्ट इनकम जैसे दस पंद्रह हजार का मुझे आने लग गया दो तीन घंटे से, तो मैंने डिसाइड किया कि अभी इसको फुल टाइम करना चाहिए। तब मैं ऑनलाइन बिजनेस में पूरा तरीके से आगे एकदम फुल टाइम अभी कर रहा हूँ।
Okay, that's great, that's great. So guys, बहुत सारे लोग ना सोच ही नहीं पाते हैं कि मुझे साइड बाय साइड बाय कुछ करना होता है। जिन लोगों के अंदर कुछ होता है ना, कुछ कि मेरे को करना है, अंदर से जब आता है कि नहीं आ, कब तक मैं जॉब के अंदर एक जॉब के अंदर क्या ही होता है, मतलब सिर्फ जॉब क्या होता है, सिर्फ हम हम जो अपनी लाइफ है उसको सिर्फ एडजस्ट करके चीजें कर सकें, है ना। लेकिन जिसके थोड़े से ड्रीम्स बड़े होते हैं ना, वो कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा हासिल करने के बारे में सोचते हैं। तो वरुण सर ने डिसीजन लिया और चीजें स्टार्ट करी, ठीक है। तो जब आप वरुण स्टार्ट कर रहे थे चीजों को, तो आपको कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम आई होगी, आपके फैमिली वाले ने रोका होगा कि भाई अब जॉब में क्या होता है ना कि एक फैमिली डिपेंडेंट हो जाती है कि भाई एक, एक सैलरी जो फिक्स आनी है और उसी में सारी चीजें मैनेज करनी है, है ना। तो आपको क्या चैलेंजेस आए थे जब आप इस बिजनेस को स्टार्ट कर रहे थे, या फिर मतलब जो भी आपके पेरेंट, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि पेरेंट्स अलो नहीं करते हैं या फिर बोल देते हैं कि कहाँ कौन सी चीजों में फंसने जा रहा है, तो आपको क्या ऐसे चैलेंजेस ऑब्स्टेकल ऑब्स्टेकल्स आए थे कि आप बता सकते हैं?
अरे बिल्कुल देखो, सबसे पहली चीज तो ये थी कि हमारे पेरेंट्स के टाइम पे ये सब चीजें नहीं होती हैं, तो उनको नहीं पता है कि हम क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। एंड इवन ट्रस्ट मी कि मैं लगभग हर रोज झगड़ा किया हूँ घर पे, क्योंकि मेरे फैमिली वाले हमेशा बोलते थे कि नहीं यार ये सब चीजें कुछ नहीं होती, कुछ परमानेंट ढूंढ, कोई बिजनेस कर। ऑब्वियसली अगर आप एक बिजनेस कर रहे थे पहले, है ना, या जॉब कर रहे थे, तो वो रियलिस्टिक चीजें हैं फैमिली वालों के लिए। लेकिन जब आप कुछ ऐसा करते हो जिसके बारे में कभी सुना ही नहीं, क्योंकि हमेशा से उनको यही चीजें आई हैं, ठीक है, सामने के ये सब चीजें कुछ नहीं होती, इसमें इनकम नहीं होती, ऐसा है वैसा है। लेकिन एटलीस्ट जब हम चीजें सीखते हैं, है ना, तो मुझे तो पता था कि मैं क्या कर रहा हूँ, है ना। तो उसमें क्या हुआ कि घर वाले फिर भी बोलते थे, तो जब तक अच्छी खासी इनकम नहीं होने लगी तब तक भी उन्होंने सपोर्ट नहीं करा मेरा। और अभी फिलहाल सब कुछ ठीक है, अभी नहीं कहते हैं कुछ भी। अभी तो वो चीजें हैं कि मैं इतना गलत तरीके वाला भी झगड़ा किया है घर पे इस काम को लेके, मुझे करना है तो यही करना और कुछ नहीं करना। अब तो फिलहाल कुछ नहीं करना। अभी मैंने काफी इसमें जब चीजें सीख ली थी तब मेरे को अपने आप पे विश्वास हो गया था, क्योंकि ऑनलाइन बिजनेस में क्या होता है ना कि यहाँ पे किसी प्लेटफॉर्म से के अलावा आपके स्किल के ऊपर भी डिपेंड करता है। अगर आपको एक बार काम करना आ गया कि कैसे काम करते हैं, कैसे सेल्स एंड मार्केटिंग होती है, कैसे डिजिटल स्किल यूज किए जाते हैं अपने, है ना, ऑनलाइन बिजनेस करने के लिए, जब आपको ये सब चीजें आ जाती हैं तब आपकी इनकम करने से कोई रोक ही नहीं सकता है, ठीक है ना, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। तो मुझे वो चीज आ गई थी कि मुझे पता था कि हाँ अब मैं सीख चुका हूँ चीजें, तो अब मुझे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि मैं कैसे भी करके अच्छी खासी इनकम यहाँ से जनरेट कर लूंगा। तो इसलिए सेल्फ कॉन्फिडेंस जिसे कहते हैं ना कि आ गया था, फिर मैं अपने पेरेंट्स को भी जवाब दे पा रहा था और उसके बाद रिजल्ट्स के बाद तो वो अपने आप ही सही हो गए।
गाइज देखो इन्होंने क्या बताया अभी जस्ट कि लास्ट टाइम, लास्ट जब HALL OF FAME हुआ था तो रामेंद्र जी ने भी सेम चीज बोली थी कि पहले पेरेंट्स ने मना कर दिया था, है ना। मना क्यों कर देते? कि उन, क्योंकि उनको इन सब चीजों के बारे में पता ही नहीं होता। वो क्या सोचते हैं ऑनलाइन में फ्रॉड हो जाएगा, स्कैम हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, ठीक है, ऑनलाइन में चीजें होती नहीं है। लेकिन आज हम स्टूडेंट्स को पता है कि ऑनलाइन सारी चीजें ऑनलाइन ही हो रही हैं, ठीक है, कुछ भी डिजिटल इंडिया हो चुका है लॉन्च, तो सब कुछ चीजें डिजिटल हो रही है। और डिजिटल के अंदर आज यूट्यूबर्स हो गए, हर जगह से लोग ऑनलाइन के अंदर आप, आप अपना बहुत अच्छा कैरियर सेट कर रहे हैं। तो वरुण को भी सेम चैलेंजेस आए, ठीक है, और इन्होंने तो झगड़ा तक करा, ठीक है। बहुत सारे पेरेंट्स सेम, मैंने मेरे साथ भी ऐसी कुछ चीजें रही थी कि मेरे को भी ना मतलब पेरेंट्स मना ही कर रहे थे कि क्या इन सब चीजों में घुस रहा है, लेकिन फिर भी मैंने, मेरा मन था कि करने का नहीं, एक्स्ट्रा कुछ ना कुछ करना है कि अगर मैं स्टडी करूंगा, स्टडी के साथ साथ जॉब करूंगा स्टार्ट, ठीक है। जॉब करने के बाद क्या होगा, उसके अंदर तीस चालीस पचास हजार तक मैं एक अपनी चीजें अच्छी मतलब कर लूंगा, ठीक है, किसी और के लिए काम करूंगा, इससे बढ़िया क्या है मैं खुद के लिए चीजें बिल्ड करूं, ठीक है। तो मैंने खुद के लिए चीजें करी और सेम वरुण सर ने भी वही चीजें करी कि जो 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 ये चीजें कर रहे थे ना, उनको पता था इसमें ज्यादा कुछ होना नहीं है, अगर कुछ लाइफ के अंदर एक्स्ट्रा करना ना तो उसके लिए कुछ ना कुछ एक्स्ट्रा चीजें करनी पड़ती है। तो उन्होंने वो चीजें स्टार्ट करी, ठीक है। तो वरुण सर, अब एक और चीज मैं बोलना चाहूंगा कि यहाँ पर ना बहुत सारे स्टूडेंट्स को ना प्रॉब्लम भी आती है ये सेम चीज, लेकिन कुछ लोग ना वहां पर हार मान लेते हैं, लेकिन कुछ लोग लड़ झगड़ के आगे बढ़ते हैं। तो देखो जिसको, जिसके ड्रीम बड़े हैं ना, जिसको कुछ लाइफ के अंदर बड़ा करना है, वो कैसे ना कैसे चीजें करके ही रहता है, चाहे कितने भी। अब कुछ लोग बोलते हैं कि मेरी ऐसी सिचुएशन थी, मेरी वैसी सिचुएशन थी, सबकी सिचुएशन ना आपसे भी कुछ, आपसे भी बहुत ज्यादा बदतर हो सकती है किसी की सिचुएशन, लेकिन फिर भी वो चीजों को करते हैं, है ना। क्यों? क्योंकि उनको कुछ ना कुछ लाइफ के अंदर एक्स्ट्रा करना होता है, ठीक है। तो वरुण सर, मैं आपसे पूछना चाहूंगा, अभी तक आपने जो इतने सारे चैलेंजेस फेस करे, अभी तक आपकी अर्नर कम्युनिटी की जर्नी कैसी रही है?
देखो, अर्नर कम्युनिटी की जर्नी तो टू बी ऑनेस्ट के सबसे बढ़िया गई है अभी तक सो फार जो कुछ भी करा है लाइफ में, क्योंकि द थिंग इज दैट कि यहाँ पे बहुत सारी चीजें एक्स्ट्रा एड ऑन हो जाती हैं। सबसे पहले तो ये हंड्रेड परसेंट डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे मेरे अपलाइन के काम करने से मेरे को हेल्प हो जाती है, ठीक है, जिससे फिफ्टी परसेंट काम जैसे कि मैंने आपके साथ स्टार्ट करा तो उसका बहुत बेनिफिट मेरे को मिल रहा है, है ना।
और सेम एज जो मेरे साथ स्टार्ट करता है उनको भी बहुत सारा बेनिफिट मिल जाता है यहाँ पे कि उनको एटलीस्ट फिफ्टी परसेंट काम हम कर देते हैं। इसके अलावा जो पैसिव इनकम रैंक इनकम है ना, वो एक टीम वर्क के तरीके से है, जिसके कारण क्या होता है कि हर कोई पर्सन यहाँ पे टीम की तरह काम करता है। ऐसा नहीं होता है कि आपको किसी ने स्टार्ट करवा दिया और उसके बाद आपको पूछा भी नहीं या बताया भी नहीं कुछ, तो इस तरीके की चीजें नहीं है। बाकी अगर बात करूँ एजुकेशन की, है ना, यहाँ पे जो सिस्टम में हमें सिखाया जाता है कि सिर्फ और सिर्फ कॉपी करना है, है ना, कुछ और करना ही नहीं है, कि सिर्फ कॉपी करना है चीजों को कि आ, जैसे आप सेशन लेते हो, मैं सेशन लेता हूँ, या कोई और भी सेशन लेता है, कोई भी लेता है, तो यहाँ पे जो चीजें जैसे हम कर पा रहे हैं वैसे या आप कर पा रहे हो, वो आप एग्जैक्टली सेम मैं वैसे ही बताते हो कि ये ये चीजें लाइव दिखाते हो कि इस तरीके को ऐसा करना है। तो I think इतना सपोर्ट बाकी किसी प्लेटफॉर्म में नहीं मिलता है गाइस, जितना मैंने चीजें करी हैं, ठीक है। तो उसके हिसाब से सपोर्ट सिस्टम और एजुकेशन सिस्टम में आप टेन ऑन टेन कह सकते हो। और जहाँ पे करें बात हमारी एजुकेशन, ओ सॉरी इनकम स्ट्रक्चर की, तो वो आप देख सकते हो कि बाकी प्लेटफॉर्म के बदले यहाँ पे आप बहुत कम मेहनत करोगे तो भी आपकी इनकम बहुत ज्यादा हो जाती है। अभी अगर आप, अगर आपको पता होगा कि लास्ट टू मंथ से लगभग मेरी ट्रैवलिंग ही चल रही है, कभी कहीं या कभी कहीं, ठीक है, तो अच्छे से काम कर भी नहीं पाया हूँ, लेकिन फिर भी दो लाख से ज्यादा की इनकम हो गई है सिर्फ फिफ्टी डेज में। तो आप इसका एग्जाम्पल लाइव देख ही सकते हो।
That's great that's great that's the power of our system. तो आज ये अर्नर कम्युनिटी के अंदर ओसम फील कर पा रहे हैं क्योंकि उन्होंने टीम की पावर जानी है, टीम की मदद से ये आप टीम भी कमा रही है और टीम जो कमा रही है उनसे ये भी कमा रहे हैं। तो हमारा सिस्टम क्या है, active plus passive plus automation, तीनों का कॉम्बिनेशन है। तो वरुण जी, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आ, आपको अभी आपने जॉब में जब एक सैलरी आती है हमारी फिक्स होती है, ठीक है, तो उसी में सारी चीजें एडजस्ट हो जाती है। और जहाँ तक मेरे को देखो, मैंने चीजें करी नहीं, लेकिन मेरे को पता है चीजों के बारे में कि एक जो सैलरी आती है ना बीस हजार तीस हजार, वो पहले से फिक्स हो जाती है कि इधर इतना जाना इधर इतना जाना, आते ही पहले हफ्ते के अंदर या दूसरे हफ्ते के अंदर वो सारा का सारा फिनिश हो जाता है। तो आपने कभी ऐसा जो मतलब क्वेश्चन ये है कि आपने सोचा था कि अर्नर कम्युनिटी में ज्वाइन करने के बाद आप इतनी इनकम कर पाओगे, या फिर ये कैसे हो पा रहा है चीजें?
बिल्कुल। मोस्ट मोस्टली लोगों का क्या होता है कि जब हम बीस हजार रुपए कमा रहे हैं तो ज्यादातर लोग सोचते हैं कि चलो तीस हजार, चालीस हजार, पचास हजार कमाना है, ठीक है, छह महीने एक साल मेहनत करूंगा तो यहाँ तक पहुंच जाऊंगा, ठीक है। अब दो महीने बाद लग रहा है कि यार दो लाख भी कम रह गया है, मुझे थोड़ा सा और करना चाहिए था अभी, ठीक है। तो वही है कि जैसे जैसे आप जैसे लोगों के बीच में रहने लग जाते हो वैसी आपकी थिंकिंग हो जाती है। तो जो हमारे सोसाइटी में जिन लोगों के साथ हम रहते हैं वो हमारे माइंड को एकदम ना छोटा कर देते हैं। अगर आज के, अगर मैं बात करूं दो साल पहले, तीन साल पहले अगर मैं सोचता था तो मेरा ऐसा नहीं होता था आज पचास कमा रहा हूँ अगले महीने एक लाख कमाना, अगले महीने दो लाख। तो ऐसा होता था आज बीस कमा रहा हूँ अगले महीने तक प- छह महीने तक पच्चीस हजार तक पहुंचना है, फिर उसके छह महीने तक तीस हजार तक पहुंचना है। तो वो बैरियर जो होता है ना माइंड का, तो वहीं पे रह जाता है इंसान। तो अभी अगर मैं कहूँ तो सिंपली ये टारगेट सीधा ही बूस्ट हो गया मेरे हिसाब से, बीस गुना तीस गुना ज्यादा सोचने लग गए हैं। क्यों सोचेंगे उसका टेन परसेंट भी आ जाए तो तब भी बहुत लोगों से बहुत बढ़िया हो जाएंगे। और यही बात है कि अभी फिलहाल जो मेरा टारगेट है वो मैंने लेके रखा है कि कम से कम पचास लाख से एक करोड़ के बीच में जाना चाहिए एक साल के अंदर अंदर। बाकी let's see, हम तो मेहनत करने वाले हैं, है ना, तो मेहनत करेंगे, देखते हैं क्या होता है।
तो बिल्कुल सही बोल रहे हो आप कि जब हम जॉब के अंदर होते हैं तो ये उन सभी लोगों के लिए, हम जैसे स्टूडेंट के लिए ना आ, आपने बहुत सही चीज बताई कि जैसे हमारी एक सैलरी लगी पच्चीस हजार रुपए, ठीक है, उसके बाद हम क्या सोचते हैं, साल के बाद हमारा इंक्रीमेंट होगा या फिर दिवाली के ऊपर बोनस मिलेगा तो उसको पच्चीस से तीस हजार हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर हम अपने पहले मंथ के अंदर एक लाख रुपए से ज्यादा हिट करा, ठीक है, तो जो आसपास का ओरा होता है वो हमारी क्या होता है, सोच को बांध देता है। लेकिन जब हम उन लोगों के अंदर जाते हैं जो बोल रहे हैं कि यहाँ पर एक लाख रुपए कमाना है, पचास हजार रुपए कमाना है, ठीक है, साइड बाय साइड अर्न करना है, तो माइंड भी खुलता है और साथ में सोच भी बड़ी होती है, ठीक है, जिसकी वजह से ये चीजें माइंड के अंदर आती है कि हाँ मेरे को इतना करना है, फिर दो लाख करना है। फिर हम कुछ ऐसे लोगों को देखते हैं जो एक महीने में पांच पांच लाख रुपए की इनकम हिट कर रहे होते हैं, तो मेरे को उस जितना करना है। तो सबसे बढ़िया चीज ये रहती है कि अर्नर कम्युनिटी के अंदर हमारा जो सोचने का तरीका है, नजरिया, वो बढ़ जाता है। और उसके बाद अगर हम जॉब के अंदर होते हैं फिर कुछ भी एक्स्ट्रा चीजें करते हैं तो उसमें बहुत टाइम लगता है सैलरी इंक्रीज होने में।
बिल्कुल।
लेकिन यहाँ पर हम अपने बिजनेस के खुद मालिक हैं और जितना हम चाहें उतना अपना चेक ले सकते हैं ना। बस हमें लिखना है कि मेरे को इस महीने एक लाख अचीव करना है, और आपको पूरा प्रॉपर रोड मैप भी दिया जाता है कि इस इस तरीके से चीजें करनी है।
बिल्कुल।
तो वरुण जी, मैं नेक्स्ट क्वेश्चन पूछना चाहूंगा कि बहुत सारे लोगों को दिक्कत आती है जब वो बिजनेस स्टार्ट करते हैं, अर्नर कम्युनिटी में एनरोल करते हैं, एनरोल करने के बाद उनको सबसे बड़ी दिक्कत आती है कि मैं अपनी लीड्स कैसे जनरेट करूं, ठीक है। तो आपने क्या-क्या चीजें अप्लाई करी, आपने लीड्स कैसे जनरेट करी, वो बताइए आप।
देखो, लीड्स के लिए बहुत सिंपल चीज है, लीड्स का कभी इशू हो ही नहीं सकता मेरे हिसाब से, जितना मैंने सीखा है। लीड्स का क्या इशू है, देखो कुछ भी नहीं है। आपके जितने भी कॉन्टैक्ट्स है ना, जितने भी कॉन्टैक्ट्स है, आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए कि पूरा मेहनत करके आपको दो से तीन सेल निकाल लेनी है अपने नॉन कॉन्ट्रैक्ट से। तो उसका जितना भी इनकम आया है आपको, आपने सीधा उसको इन्वेस्ट कर देना है एड्स में। एड्स में एक बार इन्वेस्टमेंट कर दिया, अगर आपने महीना एक महीना भी एड्स चला दी ना, तो हजार से पंद्रह सौ लीड्स आ जाती हैं आपके पास। अगर नॉर्मल बजट भी होगा, ठीक है ना, तीन सौ रुपए का भी बजट होगा, तो हजार से पंद्रह सौ लीड्स आ जाती हैं। और ये लीड्स खत्म करते करते ही मतलब आप दोबारा से फिर से पैसे आ जाते हैं, तो वो सर्कल एक चलता रहता है। बस ये एक इनिशियल स्टेप है, जो जैसे आप कहते हो ना कि मैंने इससे पूछा उससे पूछा, उसने मना कर दिया या ये कर दिया, ये सिर्फ इनिशियल स्टेज है। आपका टारगेट ये नहीं होना चाहिए कि मुझे पचास हजार कमाना है, एक लाख रुपए। आपका टारगेट ये होना चाहिए कि जितने मेरे को लोग जानते हैं, ठीक है, उनके साथ मैं बात करूँ, अच्छे से समझाऊं उनको, चाहे आप सपोर्टिव वे में भी कह सकते हो कि यार तू मेरा दोस्त है, तू मेरे साथ स्टार्ट कर ले, है ना, अपन दोनों साथ में करते हैं, अभी अभी स्टार्ट कर, तो ऐसा एक आधा पर्सन मिल जाता है। बाकी अगर बात करूँ तो नॉर्मल ऐसे फ्रेंड्स भी होते हैं जो मान जाते हैं बात, तो उनसे आप स्टार्ट करके उसके बाद जितना भी आपका इनकम हो उस इनकम को खर्च देते हैं बहुत से लोग कि चल आ गए अपने पैसे पूरे हो गए बस ठीक है। तो ऐसा नहीं करना होता। अगर आप बिजनेस स्टार्ट कर रहे हो तो आपको एक ही खर्चा है आपका यहाँ पे लीड जनरेशन का, ठीक है। आपका सेल्स निकाली दो तीन, उससे जो पैसा आया सीधा इन्वेस्ट कर दो एड्स में, जिससे ढेर सारे लोग आपके पास आ गए, उस उस उन लोगों के साथ आप डील करोगे तो इजीली चीजें हो जाती हैं। फिर एक सर्कल बन जाए जिसमें आप बहुत तेजी से ग्रो कर लोगे।
राइट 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 बिल्कुल सही बोला। तो गाइस जो भी नए लोग हैं, आप लोगों के लिए सिंपल इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जो भी हमारे नोन के कॉन्टेक्ट्स हैं, पहले हम अपने फ्रेंड्स फैमिली रिलेटिव, जो हमारी सबसे पहली ट्रेनिंग है उसके अंदर यही बता रखा है कि आपको क्या करना है कि अपने जितने भी नोन के अंदर है उनकी लिस्ट बनानी है और उन लोगों के ऊपर काम करना है, वहाँ से एक दो सेल निकालनी है, ठीक है। उससे पहले आपको ट्रेनिंग कंप्लीट करनी है। ट्रेनिंग के अंदर आपको बताया गया कि कैसे उनसे बातचीत करनी है, कैसे क्या चीजें करनी है, वेबिनार के लिए इन्वाइट करना है, ठीक है। और क्योंकि स्टार्टिंग में हमें कुछ चीजें पता नहीं होती तो जो मन में आ रहा होता है वो बोल देते हैं, तो उनको लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि आप उनको वेबिनार में इन्वाइट करिए। वेबिनार में इन्वाइट करोगे तो वहाँ से वो प्रॉपर इंफॉर्मेशन लेंगे और अपने सीनियर के साथ कनेक्ट करके आप उनको सेल्स को क्लोजिंग करिए। फिर सेल्स को क्लोज करने के बाद जो आपके पास पैसे आ रहे हैं फेसबुक एड्स के अंदर, आप एड्स के अंदर इन्वेस्टमेंट करिए, वहाँ से आपको डेली की लीड्स आ जाएँगी। अगर आप एक मंथ करते हो तो हजार से पंद्रह सौ लीड आ जाएँगी और फिर वहाँ से आपका बिजनेस कभी भी रुकने नहीं वाला है। तो बहुत सारे लोग इस स्ट्रेटेजी को फॉलो करके अर्निंग कर रहे हैं, सेम वरुण जी एंड मैं एंड बहुत सारे स्टूडेंट्स हैं जो कि इस स्ट्रेटेजी को अप्लाई करके एवरी मंथ एक लाख रुपए की इनकम को हिट कर रहे हैं, ठीक है। अब उसके बाद जो प्रॉब्लम आती है वरुण जी कि लीड्स वीड्स आ गई, ठीक है, तो आपकी फर्स्ट सेल में क्या प्रॉब्लम आई थी? फर्स्ट सेल जो आपकी आई थी तो वो कैसे क्या हुई थी, आप बता सकते हैं?
फर्स्ट सेल में देखो, फर्स्ट सेल में क्या होता है ना कि बहुत मेरे में सबसे बड़ा क्या था, जब मैंने स्टार्ट करा ना तो मेरे अंदर एक चीज थी कि अरे ज्वाइनिंग्स तो मैं ऐसे ही निकाल लूँगा, मुझे टेलीग्राम चैनल यूज करना आते हैं, है ना, ब्रॉडकास्ट मारनी आती है, मैं इंस्टाग्राम पे मैसेज कर लिया करूँगा तो सेल्स निकाल लूँगा। लेकिन जब मैं ये सब चीजें करने लगा ना तो सबसे पहला तो ये आता कि मुझे होता था पेशेंस नहीं थी, है ना। सबसे पहले तो छूटते ही पैसे इन्वेस्टमेंट है नहीं करना है, इन्वेस्टमेंट है नहीं करना है। लेकिन जब ट्रेनिंग्स अटेंड करा, ठीक है, तो चीजें देखी समझी कि थोड़ा पेशेंस रखना होता है, हर पर्सन को स्टार्ट करने में टाइम लगता है, ठीक है। एक तो नॉन पर्सन जो होते हैं उनको पता होता है कि आपकी लाइफ में प्रॉब्लम चल रही है और आप उसको ये प्लेटफॉर्म बता रहे हो क्योंकि आप पैसा कमाना चाहते हो, है ना, उनके थ्रू। लेकिन जब आप रेगुलर बेसिस पे, डेली बेसिस पे स्टेटस वगैरह लगाते रहते हो, ब्रॉडकास्ट लगाते रहते हो, ट्रेनिंग्स अटेंड करते हो, उसका स्टेटस डालते हो, तो सामने वाला देख देख के आपके ऊपर भरोसा करता है कि हाँ ये कहीं मेहनत कर रहा है, ठीक है। तो तब आपकी बात को वो सीरियसली लेता है, क्योंकि एक ह्यूमन साइकोलॉजी है कि जब तक आप ये रियलाइज करवाओगे किसी को कि आप उनसे पैसा कमाने के लिए उनसे बात कर रहे हो, तो आपसे वो नहीं स्टार्ट करेगा। तो बेसिक आपका साइकोलॉजी क्या होना चाहिए कि सामने वाले पर्सन को ये लगना चाहिए या आप एक्चुअल में उनकी हेल्प करो, तब जाके वो स्टार्ट करते हैं, ठीक है ना। जब तक आप ये रियलाइज करवाओगे कि आप उसके स्टार्ट करने से आप पैसा कमाओगे, आपके साथ वो नहीं स्टार्ट करेगा। तो इस चीजों को मैंने सीखा पेशेंस से, जब मैं चीजें करता रहा करता रहा, तब उन्होंने देखा कि यार ये बंदा मेहनत कर रहा है ना, डेली सेशंस ले रहा है, तो एटलीस्ट मैं पूछूँ। तब मैंने उनको अच्छे से बताया, फिर मेरी सेल्स निकल गई थी।
ओके तो ये बहुत बढ़िया इन्होंने बहुत बहुत बढ़िया चीज इन्होंने बताई कि हम क्या करते हैं हम ना अपने फायदे के लिए कि मैं मेरे फ्रेंड्स को ज्वाइन करवा दूँगा, मेरे को पैसे आ जाएँगे, लेकिन उसकी बजाय क्या करना है, उनकी हेल्प करनी है, ठीक है। हमें देखो हमारे जो फ्रेंड होते हैं ना, वो हमारे लगा लो कि जिगरी यार के तरीके से होते हैं। तो उनको क्या करना है, तीन गोल्डन क्वेश्चन वो हर जगह अप्लाई हो सकते हैं कि भाई तू पैसे कमाना चाहता है, हाँ कितने कमाना चाहता है, इतने कमाना चाहता हूँ, क्यों कमाना चाहता है भाई, रीजन बता। मैंने एक अपॉर्चुनिटी के बारे में अभी देखा है, आज शाम को आठ बजे वेबिनार होने वाले हैं, लिमिटेड स्लॉट्स हैं, अगर तू अपना रजिस्ट्रेशन करवाना चाहता है बता। अपने एक आ, मेरा भी एक फ्रेंड है जिसने मेरे को बताया मंथली का एक से दो लाख रुपए कमा रहा है, ठीक है, और आज वो शाम को बताने वाला है, ठीक है, और अपने क्या कर रहा है, अपने शहर के अंदर वो बिजनेस को एक्सपेंड कर रहा है, तो चार पाँच लोगों को देख रहा है जो सीरियस है। तो मेरे को लगा कि भाई तू देख मेरा दोस्त है बढ़िया है, लेकिन पैसे तो कमाने ना, at, at the end of the day हमें पैसे कमाने, फैमिली की सपोर्ट करनी है, तो आज शाम को बिजनेस है। इस तरीके से बातचीत करोगे तो इन्होंने भी ये सेम चीजें अप्लाई करी थी, ठीक है, एंड अप्लाई करने के बाद सेम रिजल्ट निकाले और फिर सेल आ गई। उसके बाद, उसके बाद तो फिर बिजनेस चलता ही चला जाता है। वरुण जी, उसके बाद मैं पूछना चाहूँगा कि अर्नर कम्युनिटी ने आपको आपने ज्वाइन करने के बाद आप में बदलाव क्या क्या है, चेंजेस क्या क्या है?
देखो चेंजेस में अगर बात कहूँ तो देखो यहाँ पे सिर्फ पैसा कमाना नहीं सिखाया जाया गया मेरे को, ठीक है। और इसके साथ साथ मुझे डेली लाइफ में अपना अपनी डेली लाइफ कैसे बेहतर करनी है उसके बारे में भी काफी सारी एजुकेशन मिलती है। अगर आपने जो लोग स्टार्ट कर चुके हैं उनको पता होगा कि संडे स्पेशल ट्रेनिंग होती है हमारी, और उनमें बहुत सारी चीजें सिखाई जाती हैं, है ना। जैसे अमितेश सर सिखाते हैं, है ना। तो उसमें पैसों की सिर्फ पैसे पैसे पैसा पैसा बिजनेस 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 नहीं है। डेली लाइफ के बारे में आप कैसे चीजें अपनी लाइफ में बेहतर कर सकते हो, थिंकिंग कैसे बेहतर कर सकते हो, अपनी डेली रूटीन कैसे सेट कर सकते हो, और भी बहुत सारी चीजें जो कहीं ना कहीं बहुत सारी चीजों में हेल्प कर देती है हमारी। तो अभी के लिए मैं यही कहूँगा कि ये चीज बहुत जरूरी होती है लाइफ में, क्योंकि जब तक आप एक पॉजिटिव माइंडसेट नहीं रखते, जब तक आप अपनी डेली रूटीन नहीं सेट करते, अपनी थिंकिंग क्लियर नहीं करते कि करना क्या है आपको लाइफ में, तब तक आप कोई काम करोगे ही नहीं। अगर हम काम ही नहीं करेंगे तो अर्निंग तो क्या ही होगी। तो इस तरीके से मैं कहूँगा कि ये बहुत बढ़िया चीज है कि पैसा कमाने के अलावा भी बहुत सारी चीजें सिखाई जाती हैं यहाँ पे।
That's great. तो गाइस जितने भी लोग हैं, सीधा वरुण सर बोल रहे हैं कि संडे स्पेशल जो मीटिंग होती है, जो अमित तेज सर लेते हैं, हाँ, इस कम्युनिटी के जो मेंटोर हैं, हमारे मेंटोर हैं, जो भी मैं चीजें अचीव कर रहा हूँ वरुण सर अचीव कर रहे हैं, उन्हीं की गाइडेंस के अंदर हो रही है। तो जो उनका कंटेंट है, जो हमारे को वो बताते हैं कि ग्रेटिट्यूड होना चाहिए अपने अप्लायंस के प्रति, अपने सिस्टम के प्रति, ठीक है, और जो भी डेली रूटीन कैसे होना चाहिए, क्या क्या हैबिट्स अपने को अडोप्ट करनी है, ठीक है, सारा खेल हैबिट्स का होता है। तो डेली रूटीन में हैबिट्स को क्या क्या हटानी है, बैड हैबिट्स को हटाना है, गुड हैबिट्स को क्या लेके आना है। तो हमें पैसे से अलावा यहाँ पर सीखने को मिलता है कि कैसे हम अपनी लाइफ में बहुत सारी चीजों को सही कर सकते हैं। तो संडे स्पेशल जितने भी वेबिनार हैं आप उनको जरूर देखिएगा, उनको जरूर अप्लाई करिएगा, उनसे बहुत बड़ा बदलाव आ रहा है, उनको मेरे को भी बहुत सारी चीजें सीखने को मिली हैं। तो वरुण जी, नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन ये है कि सबसे बेस्ट पार्ट आपको अर्नर कम्युनिटी में क्या लगता है, सबसे बेस्ट पार्ट?
हर तीन महीने में ट्रिप <laughs> घूमना फिरना फ्री।
<laughs>
<laughs> सबसे बेस्ट पार्ट ये है, बिना पैसे लगाए घूमो फिरो, ठीक है। और अभी हम रिसेंटली मिले भी थे तो काफी इंजॉय किया था। तो अभी भी अभी भी अभी जाने वाले हैं मसूरी में, तो मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ कि यार अभी जाना है, ठीक है। तो वो चीज भी बहुत बढ़िया हुई थी कि चलो घूमना फिरना भी हो गया, पैसे भी हो गए। हर तीन महीने में एक ट्रिप बहुत, मतलब इतना टाइम तो कम से कम चाहिए बंदे को कहीं घूमने जाने के लिए, है ना। तो ये भी बहुत बढ़िया चीज है। एंड इसके अलावा अगर मैं बात करूँ तो एजुकेशन सिस्टम, ये दो चीजें मेरे को बहुत अच्छी लगी हैं कि सपोर्टिव है, सारे जान एक दूसरे की हेल्प करके आगे बढ़ते हैं, तो ये बहुत बढ़िया चीज है, ये बहुत से प्लेटफॉर्म पे नहीं मिलती है आपको।
बिल्कुल। और बाकी मैं एक चीज ऐसी पूछना चाहूंगा, एक या दो चीज जो आपको लगते हैं जो मतलब बिल्कुल अर्नर कम्युनिटी में भाई ये तो जबरदस्त है।
ये वाली अभी देखो, जैसे कि जो रैंक इनकम होती है ना, जो हमारा बाइनरी प्लान है, इस बिजनेस के बारे में बात करूं तो, तो रैंक इनकम में आपका अपलाइन सपोर्ट करता है आपको, तो ये किसी प्लेटफॉर्म में है ही नहीं मेरे हिसाब से तो। कि जैसे अगर आप एक फ्रेशर हो, है ना, आप चीजें सीख रहे हो, समझ रहे हो, लेकिन यहाँ पे जो है कि आपके अपलाइन के काम करने से भी आपकी टीम बन जाती है, जिससे फिफ्टी परसेंट काम वो वो पर्सन के कारण हो जाता है जिसके साथ आपने स्टार्ट करा है। नहीं तो आप कोई भी प्लेटफॉर्म स्टार्ट करोगे, वहां पे क्या होता है कि आप किसी के साथ स्टार्ट करते हो और आप जो काम करते हो उससे आपके अपलाइन को फायदा होता है, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि आपके अपलाइन के काम करने से आपको फायदा होता है। तो ये जो रिवर्स सिस्टम है ना, इससे क्या होता है कि जिसके साथ आपने जर्नी स्टार्ट करी है ना, वो आपको हंड्रेड परसेंट सपोर्ट करता है कि यार ये भी आगे बढ़ेगा तो मुझे भी फायदा होगा ना, सिर्फ मेरे से ही ले रहा है ना। तो ये चीज बहुत बढ़िया है। एंड अगर आप देखोगे पीडीएफ खोल के कि ट्वेंटी करोड़ तक का इनकम है रैंक का, जो टीम वर्क से आना है, तो हर पर्सन हर टीम उसके लिए मेहनत करेगी, और टीम मेहनत करेगी तो हंड्रेड परसेंट जो है बंदा सक्सेसफुल हो जाता है, क्योंकि team work is dream work, you know. तो उस
आपकी आवाज नहीं आ रही है।
इंटरनेट शायद स्लो हो गया।
हाँ अभी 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 आ रही है।
हाँ हाँ।
ये आप बोल रहे थे team work is a dream work.
बिल्कुल। कंप्लीट हो गया था मेरा, बता दिया था मैंने।
Okay okay. <clears throat> तो गाइस ये कि हमारा जो सबसे बेस्ट इनकम है रैंक इनकम है, सबसे मेरी भी फेवरेट चीज़ रैंक इनकम ही है। रैंक इनकम से एकदम से अच्छा खासा पैसा आने आता है और बहुत जल्दी इनका भी एक नेक्स्ट लेवल है जो कि एक सिंगल डे का फोर्टी फाइव थाउजेंड हमारे सिस्टम में उसको बोला जाता है रूबी लेवल। सिंगल डे की इनकम पैंतालीस हजार रुपये इनकी होने वाली, बहुत जल्दी अचीव होने वाला है। और <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन मैं पूछना चाहूँगा कि वरुण जी, आपने ट्रेनिंग्स के बारे में बहुत सारी चीजें बताई, लेकिन आपकी लाइफ के अंदर जो अभी अर्नर कम्युनिटी की जो जर्नी रही है, ट्रेनिंग्स ने मेन रोल क्या प्ले करा है?
मैं काम नहीं करता था बिल्कुल भी, ठीक है। मतलब पूरे दिन में दो घंटा काम कर लेता तो बस इतना ही बहुत है। दो घंटे में जो हो गया सो हो गया, पूरा दिन नहीं होता है मेरे से, ठीक है। अगर रील्स देखने लगता तो रील्स ही देखता रहता था, ठीक है, पूरा दिन। अगर कुछ करने लगा तो वो ही करते रहना, मतलब कि टाइम मैनेजमेंट का बहुत इशू था मेरे को। तो अभी काफी हद तक चीजें बेहतर हो गई हैं। कॉलिंग नहीं करता था, बिल्कुल भी नहीं करता, किसी को करता था, तो अब फिर भी मैंने वो चीजें भी सुधारी हैं अपनी के कॉलिंग अभी करने लग गया हूँ थोड़ी बहुत, ठीक है। नहीं तो पहले तो मेरा जो भी कन्वर्जन निकलता था ना, तो मेरे को ऐसा होता था यार किसी को कॉलिंग नहीं करना चाहिए मेरे हिसाब से, तो मैं बहुत कम कॉलिंग करता था या मेरे को बहुत परेशानी होती थी कॉलिंग्स करने में लोगों की। और लेकिन अभी ऐसा नहीं होता है, तो माइंडसेट थोड़ा चेंज हो गया है और टाइम मैनेजमेंट भी थोड़ा इंक्रीज हो गया है, ठीक है। जिससे क्या हो रहा है कि काफी हद तक चीजें बहुत बेहतर हो जाएंगी आने वाले टाइम में, और ज्यादा हो जाएंगी क्योंकि धीरे धीरे आदत पड़ रही है ना चीजों की। तो जब देखता हूँ कि जो लोग कमा रहे हैं तो उनसे भी डिस्कस करा मैंने कि क्या चीजें वो कर रहे हैं, ठीक है, जिनका इनकम अच्छा हो रहा है, तो चीजें जो जो मेरी गलत थी वो मेरे को पता चल रही है, उनकी ट्रेनिंग अटेंड करता हूँ, आपकी हो गई या रमेंद्र की हो गई या अमितेश सर जो समझाते, तो उस चीजों से टाइम मैनेजमेंट का जो मेरे को मेन दिक्कत टाइम मैनेजमेंट की थी कि काम नहीं होता पूरा दिन मेरे से, ठीक है, दो घंटे बहुत होते हैं मेरे लिए, इससे ज्यादा मैं नहीं, नहीं तो बाकी टाइम तो टाइम वेस्ट ही होता था, तो अब वो नहीं होता है। तो अभी बहुत चीजें बेहतर हो गई हैं उस चीज में।
That's great, that's great. <clears throat> यही मेन चीज है कि हमारी जो ट्रेनिंग्स हैं, जितने भी लोग यहाँ पर हैं, हमेशा बोला जाता है कि पहली ट्रेनिंग ही ये है कि, कि कभी भी हम हमको ना ट्रेनिंग मीटिंग नहीं मिस करनी है, चाहे हम कुछ भी कर दें, जो भी ट्रेनिंग्स होती हैं। वरुण सर को देखो जानना था चीजें कैसे क्या करनी है। बहुत सारे लोगों के अंदर गलत आदतें होती हैं, ठीक है, बैड हैबिट्स होती हैं, मेरे अंदर भी थी, सबके अंदर होती हैं, रील देखने का, टाइम वेस्ट करने का। अगर हम इंटरनेट पे यूट्यूब पे देख ही जा रहे हैं तो दो तीन घंटे तक वीडियो ही देखते रहे हैं, ठीक है, अभी भी बहुत सारे लोगों के अंदर होगी। लेकिन अब जिनको एक लाख रुपए अचीव करना है ना, तो उनको वो चीजें हटानी पड़ेंगी। इन्होंने सिंपल सीधा बोला कि मेरे अंदर वो चीजें थी, अब मेरे को वो क्या करना था, रिमूव करना था। मैं कॉलिंग नहीं करता था, मैं चीजें नहीं करता था, लेकिन क्या करा, जाना कि मेरे को वो चीजें करनी पड़ेंगी, अगर मेरे को एक लाख रुपए अचीव करना है तो वो चीजों को हटाकर जो चीजें करनी चाहिए बिजनेस के अंदर, तो वो चीजें मेरे को करनी पड़ेंगी। तो इन्होंने वो चीजें करी और करने के बाद आज ये आ, <clears throat> मतलब आप देख रहे हो कि आपके रिजल्ट्स आपके सामने हैं, क्योंकि जब हम गुड हैबिट्स को अपनाते हैं ना तो हमारे रिजल्ट्स ऑटोमेटिक आने लगते हैं। एक दिन, एक हफ्ता, डेढ़ हफ्ता, दो हफ्ता नहीं आएंगे, लेकिन तीसरे हफ्ते से आपको रिजल्ट जरूर आना स्टार्ट होंगे अगर आप कंसिस्ट वे, कंसिस्टेंस वे से मेहनत कर रहे हैं। तो वरुण जी, आपसे नेक्स्ट मेरा एक क्वेश्चन है कि अगले नेक्स्ट सिक्स मंथ के अंदर आप कौन सा टारगेट, क्या टारगेट अचीव करना चाहते हो अर्नर कम्युनिटी के अंदर?
नेक्स्ट सिक्स मंथ्स में कम से कम देखो अभी दो महीने हुए हैं, ठीक है। हो सकता है कि अभी मेरी कुछ चीजें भी चल रही थी लाइफ में, तो थोड़ी सी इनकम मेरे हिसाब से शायद कम हुई है मेरी, लेकिन अभी फिलहाल ट्वेंटी लाख से फिफ्टी लाख के बीच बीच में तो जाना ही जाना है, कुछ भी हो जाए कि इतना तो छह महीने में करना ही करना है, क्योंकि लाइफ में देखो मौके ना बहुत रेयर मिलते हैं और मुझे ये मौका मिला है और अभी पूरे इंडिया में सब कुछ खाली पड़ा है, है ना। जहाँ पे हमने अपना नाम बना लिया वहां पे हमारा ही चलने वाला है। तो अभी लोगों को पता नहीं है इसके बारे में इतना, क्योंकि अगर मैं कोई और भी प्लेटफॉर्म कर रहा होता तो ऑलरेडी लोगों को पता होता है कि ये सब चीजें हैं, अच्छा ऐसे है, ठीक है, ओके, यहाँ वो ऑलरेडी एनरोल हो गए होते हैं। तो यहाँ पे पूरी मार्केट खाली पड़ी है और इस खाली मार्केट में मैं तो रूल करने वाला हूँ।
ग्रेट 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 ग्रेट। बहुत सारे लोग बोलते हैं ना कि आ, कि सर मेरे साथ कौन ज्वाइन करेगा, तो इन्होंने अभी उसका रिप्लाई दिया है कि पूरी की पूरी मार्केट खाली पड़ी है, इंडिया में बहुत सारे लोग हैं, भारत में बहुत सारे लोग हैं जो अर्निंग करना चाहते हैं, बस आपको प्लेटफॉर्म को प्रोवाइड करना है। जितने ज्यादा लोगों तक आप रीच करोगे ना, उतने ज्यादा लोग आपके साथ स्टार्ट करेंगे। सिंपल वे है, जो लोग आज कमा रहे ना, वो हर दिन का पचास साठ सौ लोगों तक प्रेजेंटेशन को पहुंचा रहे हैं, ठीक है। तो वरुण सर ने बोला कि पूरी मार्केट ही खाली पड़ी है, अर्नर कम्युनिटी में कितना हजार, दो हजार, तीन हजार लोग हैं, तो हमें मैक्सिमम लोगों तक हम पहुंच सकते हैं। पूरा का पूरा भारत खाली है और इसको तो हम पूरे वर्ल्ड के अंदर कर सकते हैं, जिस भी कंट्री में चाहे उस कंट्री में आराम इजिली प्रमोट कर सकते हैं। पाकिस्तान हो गया, बांग्लादेश हो गया, आप इजिली इन कंट्री, नेपाल हो गया, भूटान हो गया, ठीक है, <clears throat> इन कंट्रीज तक इजिली रीच कर सकते हो, कहीं पर भी हम मतलब बिजनेस को कर सकते हैं। तो नेक्स्ट मेरा क्वेश्चन ये कि <clears throat> अब आप जॉब के अंदर थे, ठीक है, जॉब के अंदर एक सैलरी होती है ट्वेंटी थर्टी थाउजेंड वहां तक फिक्स होती है, ठीक है, और आपने मेरे को बोला कि मैं नेक्स्ट सिक्स मंथ के अंदर बीस से पचास लाख रुपए अचीव कर लूंगा, और जॉब के अंदर ये होने में शायद अगले दस साल लग जाते हैं, दस पंद्रह साल लग जाते हैं, उससे भी ज्यादा ही समय लग जाता है, मेरे को ऐसा लग रहा है, ठीक है, लेकिन हाँ होता ही नहीं है ना।
बिल्कुल। होता ही है।
तो आपको इतना आसान कैसे लग रहा है आज अर्नर कम्युनिटी में ज्वाइन करने के बाद?
देखो कहीं ना कहीं मैंने जैसे कहा ना कि ऑनलाइन बिजनेस जब आप करते हो ना तो आपकी इनकम सारी स्किल के ऊपर होती है कि आपको कितनी चीजें करनी आती हैं, आपका कम्युनिकेशन स्किल अच्छा है या नहीं है, आपको लीड जनरेशन करना आता है कि नहीं आता है, ठीक है, आपका इंस्टाग्राम में ब्रांडिंग आपको करनी आती है या नहीं आती है, आप डेली कंसिस्टेंसी से वर्क करते हो या नहीं करते हो, तो बहुत सारी चीजें होती है। तो ये सारी चीजें मैं करता हूँ तो मुझे पता है कि ये यहाँ पे सारा का सारा खेल मेरे ऊपर डिपेंड करता है, किसी और के ऊपर नहीं। तो यहाँ पे मैं अपना पूरा हंड्रेड परसेंट क्या टू हंड्रेड परसेंट भी दे सकता हूँ, ठीक है। अगर काम करने पे आऊँ तो बारह घंटे की जगह सोलह घंटे भी कर सकता हूँ। तो मुझे पता है कि चीजें मैं अपने तरीके से अपने हिसाब से कर सकता हूँ, है ना। यही कहीं और कोई कुछ कर रहा होता, जैसे आपने जॉब के साथ कंपैरिजन किया, तो जॉब में मेरे पास क्या होता कि मुझे बारह घंटे रोज के बेचने हैं अपने, सुबह निकलता शाम को आता, ना मैं कुछ एक्स्ट्रा कर सकता हूँ ना कुछ, है ना। तो उसमें लिमिटेड हो, हो जाती चीजें। जब अनलिमिटेड चीजें हैं, अभी फॉर एग्जाम्पल अगर महीने की हंड्रेड ज्वाइनिंग्स निकाल रहा हूँ, ठीक है, तो इसको टू हंड्रेड कैसे करना है मैं उस पर दिमाग लगाऊँगा, उसको फिर फोर हंड्रेड कैसे करना है मैं उस पर दिमाग लगाऊँगा। ऐसा नहीं है कि इसमें अगर मैं एक साल में फाइव हंड्रेड की टीम बनाता हूँ तो मेरे साल की उतनी इनकम होगी। अगर यही मैं कम टाइम कर दूँ या सौ एक महीने में फाइव हंड्रेड की टीम बना दूँ, तो वहाँ पे अभी जैसे मेरी साढ़े चार सौ की टीम अप्रोक्सीमेटली हो गई है, ठीक है, तो अभी इसको करने के लिए मेरे को पचास दिन लगे। अभी मेरा नेक्स्ट टारगेट है कि थाउजेंड की टीम जल्दी से जल्दी करनी है और ये एक महीने में ही कर देनी है, ठीक है। अभी दो महीने पाँच सौ की टीम में लगे, एक महीने में पाँच सौ होना चाहिए। उसके बाद फिर वही एक हफ्ते में आ जाएगी, क्या एक हफ्ते में पाँच सौ ग्रो करना चाहिए। और ये कैसे होगी, मैं अभी पहले मैं अकेला काम कर रहा था, जैसे मैंने कहा कि ये टीम वर्क है, तो अभी जितने लोगों ने मेरे साथ स्टार्ट करा कि मैं भी उनको सिखा रहा हूँ, तो वो धीरे धीरे उनको भी काम करना आ रहा है और वो भी अपने से एकदम से ग्राफ को टच करेंगे, क्योंकि कमाने तो सभी आए हैं यहाँ पे, है ना, तो मेहनत सभी कर रहे हैं। तो अभी जब मिलके काम करेंगे तो उससे बहुत चीजें तेजी से हो जाएँगी। तो मेरे हिसाब से यही है कि इसलिए मेरे को आसान लग रहा है कि अभी यहाँ पे टीम का भी सपोर्ट मिल रहा है, मेरे खुद के स्किल का भी सपोर्ट मिल रहा है और अपलाइन से तो सपोर्ट मिल ही रहा है।
तो गाइस उन्होंने बोला कि टीम वर्क और जो मैं चीज़ें कर रहा हूँ, ठीक है, उन चीज़ों को मैं अगर इस सौ ज्वाइनिंग निकालनी है, कोई पर्सन उनको तीन महीने में करता है, कोई छह महीने में करता है, कोई एक साल में करता है करता है। पता है मेरे को सौ ज्वाइनिंग निकालूँगा तो मेरे को दो लाख रुपए आ जाएँगे। अब मैं सौ ज्वाइनिंग को दो महीने में निकालूँगा तो मेरे को दो महीने में दो लाख रुपए आ जाएँगे। तो सिंपल क्या फंडा होता है कि हम जितना ज़्यादा जितना ज़्यादा अभी स्टार्टिंग में मेहनत कर लेंगे ना, उतनी जल्दी हमारी चीज़ें अचीव हो जाएँगी। तो सिंपल है कि हमें चीज़ें पता है कि सिस्टम ने हमें ये रोड मैप बना के दे रखा है, ठीक है, ऐसे ऐसे रैंक इनकम है, ट्रेनिंग्स में सारी चीज़ें बता रखी है, उस चीज़ें से उस तरीके से चीज़ों को अचीव करेंगे। तो जैसे वरुण सर ने चीज़ें अप्लाई करी, अप्लाई करने के बाद इनको लग रहा है कि मैं इतने टाइम के अंदर ये चीज़ें कर लूँगा, है ना। ये कब होता है? जब हम चीज़ों को करते हैं, बार बार करते हैं। स्टार्टिंग में बहुत सारी दिक्कत आती है, चैलेंजेस आते हैं, लेकिन धीरे धीरे करने से सारी की सारी चीज़ें हो जाती हैं। तो वरुण जी लास्ट में आप जो हमारे अर्नर कम्युनिटी में ज्वाइन है और जो अर्नर कम्युनिटी में ज्वाइन नहीं है, उनके लिए आप क्या मैसेज देना चाहोगे?
देखो, जो लोग ज्वाइंड है उनको मैं सबसे पहले तो यही कहता हूँ कि थोड़ा पेशेंस रखो। अगर आप फ्रेशर हो तो, अगर आपको काम करना आता है तो पूरा दिन मेहनत से काम करने लग जाओ, क्योंकि देखो आपको प्लेटफॉर्म भी, कोई भी प्लेटफॉर्म है आपकी इज्जत तभी करता है जब आप उस प्लेटफॉर्म की इज्जत करते हो। अगर आप भी टाइम पास के लिए कर रहे हो तो वो प्लेटफॉर्म भी आपको टाइम पास के लिए इनकम देगा फिर, ठीक है ना।
और इसके लिए जब आप इस जर्नी को स्टार्ट कर चुके हो ना तो वैसा चेंज भी लेकर आओ अपने आप में। ये नहीं है कि हमने स्टार्ट करा है और हम सोचें कि यार ठीक है पैसे आ जाएँगे, कोई मान नहीं रहा, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप अपनी लर्निंग के ऊपर फोकस रखो, अर्निंग आपकी हो जाएगी। एंड जो लोग नहीं स्टार्ट कर रहे अभी तक, सो फार मैं इतना ही बोलूँगा, देखो आप लाइफ में कुछ भी कर लो, सबसे बेस्ट होता है ऑनलाइन बिजनेस, बहुत कम पैसों में स्टार्ट हो जाता है। सेकंड थिंग ये है कि जितने भी प्लेटफॉर्म है उससे यहाँ पे आपको बहुत अच्छा एजुकेशन सिस्टम और आपको ट्रेनिंग सिस्टम और सपोर्ट मिलेगा, ठीक है, जिससे आप बहुत तेजी से ग्रो करोगे। जैसा कि पूरे सेशन में मैंने बताया कि ये एक टीम वर्क है जिसमें हम एक दूसरे की हेल्प करके आगे बढ़ते हैं। अगर आप ये पर ये सोचते हो कि मैं अकेले दम पे एज ए फ्रेशर, अगर आप ये सोच रहे हो कि मैं अकेले दम पे कुछ काम करना चाहता हूँ, तो आपको बहुत टाइम लग सकता है। लेकिन जो लोग कमा रहे हैं पैसा, बहुत अच्छे तरीके से ऑनलाइन बिजनेस कर रहे हैं, अगर आप उनको कॉपी पेस्ट भी कर लोगे ना, तब भी आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स आ जाएँगे। तो आपको बस कॉपी पेस्ट करना है और आपको सिर्फ ट्रेनिंग्स में आना, जैसा वो बता रहे हैं वैसी चीजें करनी है और आपको भी रिजल्ट बहुत बढ़िया आ जाएँगे एंड सपोर्ट की कमी नहीं होगी। तो जितना जल्दी हो सके स्टार्ट करो, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि अपॉर्चुनिटी सामने होती है, लेकिन हम बस यही होता है कि चल हाँ ठीक है कर लेंगे कर लेंगे, उसके चक्कर में भी बहुत सारी अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल जाती हैं, ठीक है। तो यही कहना चाहूंगा कि आप स्टार्ट करो, और अगर आपको इन्वेस्टमेंट का दिक्कत आता है या कोई भी दिक्कत है तो देखो बिजनेस का रूल यही होता है कि आपको जो है जो छोटे-छोटे चैलेंजेस आते हैं इनको क्लियर करना होता है, ठीक है। और क्योंकि देखो सबसे आसान काम है जॉब करना, सबसे आसान काम। अगर आप देखो कि आप जॉब करना चाहते हो, भले आसान है, आपने सुबह गए शाम को आगे काम हो रहा है हो रहा है नहीं हो रहा तो भी अपनी सैलरी आ गई, लेकिन उससे हो क्या रहा है लाइफ में, उससे कुछ बेहतर नहीं हो रहा है। तो अगर चैलेंजेस लेने हैं, ठीक है, तो आपको बिजनेस करना पड़ेगा। बिजनेस करोगे तब जाके आपकी लाइफ जो है ग्रो कर पाओगे आप, वरना आप वही सर्कल में हर रोज हर रोज हर रोज घूमते रह जाओगे और कभी निकल नहीं पाओगे। ट्रस्ट मी, मैंने ये करा है, ठीक है, फील। और ऐसा फील होता था ना कि जब पता लगता था कि हाँ सैलरी बाद में आई है, पहले खत्म हो गई, ठीक है ना, क्योंकि वो पहले ही फिक्स होता था। तो अगर आप उस सर्कल से निकलना चाहते हो या अभी आप स्टूडेंट हो, अगर आप ये सोच रहे थे कि मुझे जॉब मिल जाएगी, तो ऐसा कुछ नहीं होने वाला, ठीक है। अगर मिलती भी है तो वहीं के वहीं रह जाते हो पूरी लाइफ में। तो कुछ ना कुछ आज नहीं तो कल करना ही है। तो आज मौका है, सामने है, तो आज ही करना चाहिए मेरे हिसाब से।
तो thank you so much, thank you so much Varun ji, आपने आ, अपनी जर्नी शेयर करी, थैंक यू सो मच। और गाइज आप सभी लोगों के लिए जो मैसेज दिया है, इस मैसेज को ध्यान रखना, ठीक है, चीज़ों को अप्लाई करना, ट्रेनिंग्स अपनी आ, कभी मिस नहीं करनी, हमें ट्रेनिंग्स को अटेंड करना है, क्योंकि और वरुण सर ने बताई ये चीज़ें कि ट्रेनिंग्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं हमारी जर्नी के अंदर, क्योंकि वहीं से चीज़ें सीखने को मिलती है ना। अगर हमें साइकिल चलाना सीखना है तो हमें एक ऐसे पर्सन से सीखना होता है जो ऑलरेडी चलाता है ना, वही हमें चीज़ें सिखा सकता है। तो यहाँ पर जो community के अंदर आपको इतने अच्छे मेंटोर्स मिले हुए हैं जो ऑलरेडी अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं, वो आपको पूरा अपने आके सीक्रेट शेयर कर रहे हैं। तो कभी भी ट्रेनिंग मीटिंग मिस नहीं करनी है, कोई भी ट्रेनिंग्स हो रही हो, ठीक है, वेबिनार्स हो रहे हो, कभी भी मिस मत करो।
और ट्रेनिंग्स को चीज़ों सीखो, अप्लाई करो, कभी भी हार नहीं माननी है, थोड़ा सा पेशेंस रखना है और पेशेंस के साथ साथ आपको जो भी अपने टारगेट्स लिए धीरे धीरे करके अपने सीनियर के साथ कंसल्ट करते हुए आपको चीजें कर देनी है। तो this is the summary from this meeting. तो गाइज मिलते हैं हम नेक्स्ट HALL OF FAME के अंदर। गाइज हमारा नेक्स्ट संडे स्पेशल होने वाला है कि कैसे आप अपना डेली रूटीन, डेली हैबिट्स को कैसे सही कर सकते हो। तो नेक्स्ट हम संडे स्पेशल के अंदर मिलते हैं और नेक्स्ट HALL OF FAME के अंदर मिलते हैं with another achievers of earner community. So मिलते।